नाथ धौम में लगतार मौसम बदल रहा है जिस पर नज़र रखे हुए हैं सियम धामी और उन्होंने यात्रियों से अपील की है कि अगर वो चारधाम यात्रा के लिए पहुच रहे हैं तो पूझी तयारी के साथ पहुचे हैं क्योंकि पहाड़ी इलाकों में अलग मौसम है मैदानी लाकों में गर्मी रहती है तो ऐसे में जब आप पहाड़ी लाकों में पहुच रहे हैं तो गर्म कपड़े रखें जो भी सुगधा होती है ठंड से बचने के लिए उसके इंतितामात करके पहुचें इसके लावा उन्होंने ये भी जिक्र किया कि स्वास्त अपरल को बद्रिना धाम की यातरा की शिरुवात हो जाएगी इस बीच मौसम की बदलने और ठंड से चिंता बढ़ गई है यमनूत्री और यमनूत्री की यातरा कल प्रारम्ब हो गई है कल दोनों के कपाट खुल गए है, मैं सुवें वहाँ गया था पुरे देश से आयोे सर्धालों में एक जोस है, मैं कहूँ कि आस्ता सरधा का एक बड़ा बेग वहाँ पर देखा जा सकता है यात्रा अच्छी चल रही है पत्तिस तारिक से भगवान बाबा केदार नाज जी के कपार्ड भी खुल रहे है